फिर प्रष्टना आता है कि हमारी तो अनेक भाषा हैं तो एक भाषा हमारी क्यों नहीं तो किसी एक भारतिय भाषा को हम सीखे इसका मानस हमको बनाना पड़ेगा हिंदी की बाद स्वाबा विकरूप से चली है पुराने समय से चली है अधिक लोग हिंदी बोलते है इसलिए चली है लेकिन ये मन बनाना पड़ेगा कानून बनाने से नहीं होगा थोपने से नहीं होगा आखिर एक भाषा की बात हम क्यों कर रहे हैं इसलिए कि हमको देश को जोड़ना है एक भाषा बनाने से अगर देश में विरोत खड़ा होता है आपस में कटूता बढ़ती है तो हमको तो यह सोचना जाई कि मन हम कैसा बना मेरा अनुबह ऐसे कहता है हिंदी ठीक है कोई दिकत नहीं है लेकिन हिंदी में काम करना पड़ता है देश में अधिकाउश भाग में इसलिए अन्य प्रांतों के लोग बहुत से लोग हिंदी सीख रहे सिखते हैं हिंदी प्रांतों के लोगों का हिंदी में चल जाता है इसलि तो ये मन मिला अब जल्दी होगा और हमारी एक राट्र बाचा और उसमें सारा कारोबार ये काम जल्दी हो जाएगा ये करने की आवश्चता है हिन्दी स्वाभाविकंगा एंतो कालंगा वाडुकुलों उन्दी एक्को मंदी हिन्दी माटलार्त तरु अहिते ई विशयाननी नच्च चेप्पाली केवलों चट्टंतो जरिगे पनिकादु अलागे बलवन्तंगा रुद्धिते रादु मन उक्क भाषने वाडालाने एंदुकु चर्ट्चेस्तु नम देशाननी कलिप्पी उँच्चिदानिके कदा अहिते अलांटी उक भाषा मनलो विरोधानिके दारित्तीडु मंचिदि कादु कनुका यला नच्च चप्पाली अना अलोचिन्चाली ना अनुभों प्रकारं हिंदी सरे हिंदी एक्कोगा माटलाड तरु एक्कोव प्रांथाललो पनलु जरगाल अंटे हिंदी माटलाडाली कनुका अन्य प्रांथाल वारु हिंदी नेर्च्कुन्टारु हिंदी प्रांथनलो हिंदी माटलाडे वाललकु हिंदी तो पनि जर्गी पोत्वांदि कनुका वाल्लु वेरे भाषन नेर्चुकोरू हिंदी प्रांथन वारू मरोको भाषनु यंदुकु नेर्चुको कोडदू अला नेर्चुको वालि अप्पुडु अंदरी मनसुलु त्वरगा कलुस्ताई मनंदर की ओके जातीय भाषा अंदुलो मन पनुलन्नी साधिन्च कुरेंदुकु वीलो उत्तोंदे इदी चेयालसिन अवसरम उन्दे